Hello friends, welcome to our YouTube channel computer study centre. आज के इस वीडियो लेक्चर में हम रेफरेंस टैब के नेक्स्ट ऑप्शन को पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है caption. आप यहाँ पर देख सकते हैं आज के हम इस वीडियो लेक्चर में caption ऐड करना सेट करेंगे। Caption की अगर हिंदी देखें तो caption का मतलब होता है हेडिंग देना। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम हेडिंग देना सीखेंगे और हेडिंग किसका देंगे तो किसी भी ऑब्जेक्ट का हम हेडिंग दे सकते हैं। प्रीवियस वीडियो की अगर हम बात करें तो प्रीवियस वीडियो में हमने साइटेशन एंड बिब्लियोग्राफी ऑप्शन को कंप्लीट कर लिया था ऑलरेडी। अगर इसको आप देखना चाहते हैं साइटेशन क्या होता है, बिब्लियोग्राफी क्या होता है, उसको हम कैसे यूज कर सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट के अंदर, तो ये आपको इसी प्लेलिस्ट के अंदर आपको प्रीवियस वीडियो में मिल जाएगा और यहाँ आई बटन पे भी आपको लिंक इसका मिल जाएगा, आप यहाँ से भी डायरेक्ट देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये टॉपिक जिसका नाम है caption. और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप इसे एक लाइक कर दें। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लास्ट टाइम हमने caption ऐड करना सीखा था कि caption क्या होता है। Caption की अगर मैं थोड़ी सी ब्रीफ इंफॉर्मेशन बता देता हूँ कि अगर ये मैंने जो टॉपिक लिखा हुआ है, जो मैंने पैराग्राफ लिखा हुआ है ऊपर, ये पैराग्राफ कहाँ से लिखा हुआ है, इसका सोर्स हमें बताना होता है कि ये जो हमने कंटेंट कहीं से कॉपी किया है तो किस जगह से कॉपी किया है, कहाँ से कॉपी किया है, तो उसका सारा डिटेल हमें देना होता है। और लास्ट की अगर हम बात करें तो लास्ट में हमने बिब्लियोग्राफी ऐड करना भी सीखा था कि हम कहाँ से कैसे बिब्लियोग्राफी ऐड कर सकते हैं और बिब्लियोग्राफी होता क्या है, ये सारे कुछ हमने प्रीवियस वीडियो में कंप्लीट कर लिया। आज हम caption ऐड करना चलते हैं तो कोई हमें ऑब्जेक्ट पे caption ऐड करना होगा। तो ऑब्जेक्ट कहने का मतलब क्या होता है कि कोई इमेज हुआ, कोई टेबल हुआ, कोई स्मार्ट आर्ट हुआ या कोई चार्ट हुआ, कोई भी अलग से कुछ हम इंसर्ट कर रहे हैं तो उसका हमें एक हेडिंग देना होता है। तो हेडिंग देने के लिए हम caption का यूज़ करेंगे। तो चलिए हम कुछ इंसर्ट करते हैं। जैसे कि ये हमने ऑलरेडी लिखा हुआ है, प्रीवियस वीडियो से ये चलते आ रहा है, मैं उसी को कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो यहाँ पे लिखा हुआ है MS Word, MS Word के बाद है होम टैब। होम टैब की एक इमेज ऐड करने वाला हूँ, तो उस इमेज को कैसे ऐड करेंगे। होम टैब के बाद हम यहाँ पे एंटर कर लेते हैं ताकि थोड़ा सा जगह बन जाए, और जगह बनने के बाद मैं यहाँ पे एक इमेज ऐड करने वाला हूँ। तो इमेज इंसर्ट करने के लिए मैंने इंसर्ट टैब में गया, पिक्चर पे गया और पिक्चर में दिस डिवाइस को मैंने चूज कर लिया क्योंकि ऑफलाइन हमें use करना है। और जहाँ भी आपका पिक्चर होगा उस पिक्चर को आप use कर लेंगे। मैंने यहाँ से होम टैब वाले पिक्चर को सिलेक्ट करके इंसर्ट कर लिया। अभी आप देख सकते हैं कि ये हमारे पेज में अपीयर हो चुका है और मैं यहाँ पे सेट कर रहा हूँ। ओके, तो आई होप कि ये आपको क्लियर हो चुका होगा कि यहाँ पे हम इमेज को ऐड कर दिए। लेकिन इस इमेज का हम एक टाइटल देना चाहते हैं, एक हेडिंग देना चाहते हैं। जैसे कि आप मैथ के या फिजिक्स में बुक में आप देखे होंगे कि picture number one, picture number two, picture number three, इस टाइप का हर एक पिक्चर का एक टाइटल होता है, एक नंबर होता है, एक नाम होता है। उस तरीके का हम use करना चाहते हैं तो हम caption ऑप्शन का use करेंगे। ओके, तो हमने इमेज को सिलेक्ट कर लिया। फिर हम चलते हैं रेफरेंस टैब के अंदर। यहाँ आप देख सकते हैं मैंने रेफरेंस टैब पे क्लिक किया, फिर यहाँ पे आप देखेंगे इंसर्ट caption है। ओके, तो मैं इंसर्ट caption पे अब क्लिक करता हूँ। जैसे मैंने इंसर्ट caption पे क्लिक किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं एक छोटा सा विंडो अपीयर हुआ है, caption टाइटल है इसका। यहाँ पे लिख रहा है कि इसका क्या caption हो सकता है, तो फिगर वन, ओके, यानी कि इसका पहला इमेज है, इसलिए यहाँ पे फिगर वन क्लिक करके आ रहा है। यहाँ लेबल है, जैसे कि लेबल क्या होता है, तो हम क्या इंसर्ट कर रहे हैं उसका हम स्टिकर बनाते हैं, एक लेबल बनाते हैं। जैसे हम कोई इक्वेशन ऐड कर रहे हैं, कोई फिगर ऐड कर रहे हैं, कोई टेबल ऐड कर रहे हैं, कोई चार्ट या कोई स्मार्ट आर्ट, हम कुछ भी बनाना चाहते हैं तो हम उसका एक लेबल बना सकते हैं। अगर हमने टेबल बनाया तो टेबल सेलेक्ट कर लेंगे, फिगर है तो हम फिगर सेलेक्ट कर सकते हैं। हम सपोज चाहते हैं कि फिगर ना हो के पिक्चर होना चाहिए, ओके, तो हम यहाँ पे न्यू लेबल पे क्लिक करके एक नया लेबल अपना खुद का भी बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे तीन ही दिख रहे हैं। अब मैं न्यू लेबल पे क्लिक करता हूँ, न्यू लेबल पे मैंने क्लिक किया तो अभी आप देख सकते हैं कि एक न्यू लेबल बनाने के लिए ऑप्शन आ गया और मैंने यहाँ पे पिक्चर लिख दिया। ठीक है, पिक्चर लिखने के बाद मैंने ओके किया तो अभी आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक पिक्चर नाम का लेबल ऐड हो चुका है और यहाँ पे आप caption देख सकते हैं पिक्चर वन करके आ गया। तो आप प्री डिफाइन में भी इसे यूज कर सकते हैं या फिर अपना लेबल भी बना के यहाँ पे यूज कर सकते हैं। ओके, पोजीशन है, पोजीशन कहाँ पे हम दे सकते हैं कि जो इमेज सेलेक्टेड है, जो भी ऑब्जेक्ट सेलेक्टेड है उस ऑब्जेक्ट के नीचे या ऊपर, यानी कि above selected item, below selected item. अब आपको कहाँ पे caption को सेट करना है वो आप यहाँ से पोजीशन सेट कर लें। उसके बाद ओके है, आप यहाँ पे ओके कर देंगे। बस जैसे हमने यहाँ पे ओके पे क्लिक किया, आप यहाँ पे देखेंगे कि एक पिक्चर वन करके यहाँ पे अपीयर हो चुका है caption. आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पिक्चर वन करके caption अपीयर हो चुका है। अगर हम इसको बिल्कुल सेंटर करना चाहते हैं तो हमने सेंटर अलाइन कर लिया, ये पिक्चर हमारा बिल्कुल सेंटर में आ चुका है। आई होप कि ये क्लियर हो चुका होगा। अगर कोई कंफ्यूजन हो रहा है तो आप यहाँ पे हमसे पूछ भी सकते हैं, कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट सेक्शन में आप हमसे पूछ सकते हैं। ओके, एक और हम इमेज ऐड करते हैं, क्या उसमें ऑटोमेटिक चेंज होता है या हमें चेंज करने की ज़रूरत है। तो हम चलते हैं एक फॉन्ट टूल बार हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, तो हम फॉन्ट टूल बार का हम एक इमेज इंसर्ट करते हैं और ये इमेज मैंने ऑलरेडी स्क्रीनशॉट लेके रखा हुआ है। तो हम पिक्चर को इंसर्ट करते हैं, दिस डिवाइस में हमने गया और यहाँ पे मैंने एक फॉन्ट टूल बार के नाम से सेव करके रखा हुआ है, मैंने इसको इंसर्ट कर लिया। ये पिक्चर आप देख सकते हैं, ये अपीयर हो चुका है। अभी आप यहाँ पर देखेंगे कि टेक्स्ट और पिक्चर के साथ थोड़ा सा अजीब सा हो रहा है, तो इसको हम ठीक करने के लिए चलेंगे फॉर्मेट टैब के अंदर। फॉर्मेट टैब यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसमें हमने रैप टेक्स्ट का use करेंगे और यहाँ पे हम कर देते हैं स्क्वायर या फिर हम कर देते हैं top and bottom. Okay, top bottom जैसे मैंने किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये सारे टेक्स्ट बॉटम में जा चुके हैं। अब हम इसके ऊपर caption ऐड करने वाले हैं, तो caption ऐड करने के लिए हमने रेफरेंस टैब में गए, फिर इंसर्ट caption हमने जैसे ही किया तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये ऑटोमेटिक पिक्चर टू हो चुका है और हमने बस ओके किया तो अभी आप देखेंगे कि ये ऑटोमेटिक पिक्चर टू हो चुका है। अब हमें इसको सेंटर करना है तो फिर से मैंने इसको सेंटर कर लिया। ओके, सेंटर के लिए मैंने शॉर्टकट की यूज किया कंट्रोल ई। आई होप कि ये क्लियर हो चुका होगा कैसे हम किसी ऑब्जेक्ट का टाइटल सेट करते हैं। अगर आपको कोई दिक्कत आ रहा है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और मैं बता दूं केवल पिक्चर पे ही नहीं, आप किसी टेबल पे भी ये ऑप्शन को अप्लाई कर सकते हैं, या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट आप यूज कर रहे हैं अपने डॉक्यूमेंट के अंदर तो आप उन सभी पे caption सेट कर सकते हो, उसका एक हेडिंग दे सकते हैं आप अपने हिसाब से। अब यहाँ पे एक और बहुत ही बेहतरीन ऑप्शन है जिसका नाम है इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर्स, यानी कि जितने भी हमने फिगर, जितने भी ऑब्जेक्ट हमने इंसर्ट किए हुए हैं, जैसे कोई शेप्स हो गया, कोई स्मार्ट आर्ट हो गया, कोई चार्ट हो गया, जो भी हमने इंसर्ट किया है उन सब का एक टेबल हम बनाना चाहते हैं तो हम यहाँ से बहुत ही इजी वे में बना सकते हैं। ठीक है, जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियो में एक और ऑप्शन पढ़ा हुआ था table of contents. Table of contents में हमने पढ़ा था कि जो भी हमने टॉपिक पढ़ना है इस बुक के अंदर, इस डॉक्यूमेंट्स के अंदर, उसका हम एक टाइटल बनाते हैं। रेफरेंस के फर्स्ट डे यानी कि टेबल ऑफ कंटेंट्स जिस दिन बता रहा था वहां पे मैंने ये टेबल बनाया हुआ था। अगर आपको टेबल ऑफ कंटेंट्स बनाने में दिक्कत आता है तो आप इसी प्लेलिस्ट में प्रीवियस वीडियो को देख के आप उसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं, आप उसको देख सकते हैं, या फिर ऊपर आई बटन पे भी आपको लिंक मिल जाएगा। अब हम फिगर ऑफ कंटेंट्स बनाते हैं, यानी कि यहाँ पे अब हम रेफरेंस टैब में चलते हैं और फिगर का टेबल बनाने वाले हैं, यानी कि हम अपने डॉक्यूमेंट में कितने फिगर यूज किए हैं उन सब का टेबल हम बनाने वाले हैं। तो हमने इंसर्ट टेबल ऑफ फिगर पे क्लिक किया तो ये कुछ इस टाइप का विंडो अपीयर हो रहा है, जो कि हमने टेबल ऑफ कंटेंट्स में देखा था, कुछ ऐसे ही विंडो आ रहा था, ठीक वैसा ही यहाँ भी है। अब हम इसको ओके करते हैं तो ओके जैसे मैंने किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इसका बेसिक स्टाइल है वो पिक्चर वन एंड पिक्चर टू करके यहाँ पे आ रहा है। जो हमने हेडिंग दिया था नीचे पिक्चर पे वही हेडिंग यहाँ भी आ रहा है। अगर हमें पिक्चर टू के पास जंप करना है तो मैं कंट्रोल बटन प्रेस करके पिक्चर टू पे क्लिक करूंगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो पिक्चर टू का हेडिंग बना हुआ था, caption बना हुआ था, वहाँ पे ये ऑटोमेटिक जंप करके आ चुका है। आई होप कि ये क्लियर हो चुका होगा। अगर कोई भी डाउट या कोई भी कंफ्यूजन बच रहा है तो आप हमें पूछ सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है इस caption के अंदर, तो यहाँ पे है क्रॉस रेफरेंस, जो कि हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया हुआ है इंसर्ट टैब के अंदर। ओके, मैंने जब इंसर्ट टैब पढ़ा रहा था तो यहाँ पे हमने क्रॉस रेफरेंस को ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। आप इस वीडियो को जाके आप इजी वे में पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं इंसर्ट टैब वाले में। ओके, तो आज के हम इस वीडियो लेक्चर में किसी भी ऑब्जेक्ट, शेप्स, स्मार्ट आर्ट या चार्ट, इन सभी के ऊपर हमने हेडिंग लगाना सीखा। आप किसी भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करें, caption दें और caption देने के बाद आप उसका एक टेबल भी जनरेट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल किया होगा, बहुत ही अच्छा लगा होगा और इस वीडियो को एक लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि इस टाइप के जितने भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और इस वीडियो को अपने बहुत सारे दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इजी वे में कंप्यूटर के सारे नॉलेज फ्री में ले सके और अपने कैरियर को सेट कर सके। Thanks for watching this video.